हेलो दोस्तों, मैं हूं रजत, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का इस न्यू वीडियो में। बात कर रहे हैं सीरियल गुम है किसी के प्यार में के अपकमिंग एपिसोड के बारे में। एंड आप लोग सवाल पूछ रहे थे कि रजत भाई आपने कल वीडियो नहीं बनाया, बहुत अच्छा किया, हमें अपडेट जाननी ही नहीं है। लेकिन एक वर्ग तो ऐसा था जो बोल रहे थे कि अब छोड़ो गुम है किसी के प्यार में को देखना ही नहीं है हमें। दूसरे ही तरफ लोग बोल रहे थे कि एंडिंग है, अब अपडेट दे दो, अब खत्म कैसे होगा वो बता दो। तो देखो यार, मैं हूं कोई और है, हर कोई आपके लिए अपडेट इस तरीके से लेकर आता है कि शूटिंग के दौरान क्या हुआ एंड वही से ही सबको पता चलता है कि ये सीरियल के मेकर्स ने सीन शूट किया है एंड हम लोग आपके पास अपडेट लेकर आ जाते हैं। लेकिन आज की डेट तक सीरियल के मेकर्स जो हैं ये भंवर पाटिल और जो विलन का एंड गेम उन्होंने बनाया ना कि किरण भी आ गया, मंदार भी आ गया और भंवर पाटिल है ही है, ये सारे मिलकर सबक सिखा रहे हैं। और पॉजिटिव कैरेक्टर की बात आई तो केवल और केवल शांतनु और ईशा यहां पर मौजूद है। अब ये शांतनु और ईशा जो है आने वाले एपिसोड के अंदर जो है आपको उसी हॉल के अंदर देखने को मिलेंगे जहां पर Savi Ishan और बाकी सारे लोग बंधक बनकर बैठे हैं। यानी कि जो एक्सपेक्टेशन थी ना कि बाहर से जो कुछ कोई कर सकता है वो हमारे शांतनु और ईशा होने वाले हैं, लेकिन ऐसा नहीं होगा। उनके रिटर्न पर भी सीरियल के मेकर्स उनको इतनी अपॉर्चुनिटी नहीं देंगे। यहां पर जो कुछ करने वाला है वो आपका ईशान होगा, जो कुछ करने वाली है वो आपकी सवी होगी। और आने वाले एपिसोड का एक छोटा सा क्लिप आपने वायरल देख ही लिया होगा, कल से ही आ गया था, जिसमें सारे ताम झाम होने के बाद जो है हमारी सवी जो है भंवर पाटिल को फिर से तमाचा जड़ देती है। अब ये तमाचा सवी ने इस कारण से नहीं जड़ा है कि पुलिस आ गई है और सब कुछ सिचुएशन नॉर्मल हो गई है। ये तमाचा सवी ने इरिटेट होकर जड़ा है कि कितना बड़ा हैवान है ये आदमी जो कि मुझसे शादी करने के लिए किस हद तक गुजर चुका है। लेकिन अब यहां पर तमाचे से क्या हो जब सीरियल के मेकर्स ने हम लोगों के मुंह पे तमाचे पे तमाचे जड़ दिए हों, क्योंकि हम लोग इंतजार कर रहे थे सवी और ईशान के रोमांस का। अब रोमांस हमें देखने को नहीं मिला तो हम प्रीकैप प्रोमो देखकर खुश हो रहे थे कि चलो फाइनली सवी और ईशान जो है एग्जाम देने के बाद यहां पर जो है एक दूसरे के साथ मौजूद तो हैं, शादी करने तो जा रहे हैं, भले ही उनकी शादी ना हो पाए, बॉम्ब बॉम्ब फूट जाए, लेकिन कहीं ना कहीं उनको रियलाइज तो हुआ कि वो एक दूसरे से प्यार करते हैं। पर यहां पर भी सीरियल के मेकर्स ने अपनी रीत अदा की और पूरी तरीके से साबित कर दिया कि गुम है किसी के प्यार में का प्रोमो सिर्फ कुछ पल की खुशी होता है और उसके बाद सिर्फ सन्नाटा ही हमें सीरियल के अंदर देखने को मिलता है। अब यहां पर पूरी तरीके से एंडिंग एपिसोड तक भी जो है हमें ताने ही सुनने को मिल रहे हैं भोसले परिवार के मुंह से कि वो सभी को मनहूस, बेसहारा, बदतमीज वगैरह वगैरह सब कुछ बोल रहे हैं। एंड रीवा ने तो यहां पर गला तक पकड़ लिया सभी का। अब आने वाले एपिसोड में सभी फोन से करामात करने की कोशिश करने वाली है, but yes we know very well कि यहां पर भंवर पाटिल कितना ज्यादा शातिर दिमाग है, पुलिस वाला है, दिमाग तो होगा ही होगा।
और मंदार भी काफी ज्यादा शातिर है और किरण तो अच्छा लगता है मुझे, किरण का कैरेक्टर देखो सही बताना अच्छा लगता है, स्टार्टिंग से उसके बोलने का तरीका वगैरह वगैरह बाकी चीजें काफी बेहतर है और वो जचता है विलेन बनकर। और भंवर पाटिल तो खैर है ही, करणवीर बोहरा तो उनकी एक्टिंग की तो भाई कुछ कह ही नहीं सकते। मैं तो ये कहता हूं कि करणवीर बोहरा जब स्क्रीन पर रहते हैं तो कहानी बोरिंग बिल्कुल नहीं लगती है। और यहां पर एक विलन बच जाता है मंदार, मैं कहता हूं पहली फुर्सत में निकालो इसको। अब यहां आने वाले एपिसोड की हम लोग बात करें तो दोस्तों देखो लीप ऑफिशियली लगभग अब कंफर्म हो चुका है। यहां पर Shakti Arora अपने अंतिम एपिसोड शूट कर रहे हैं, साथ ही भोसले परिवार अपने अंतिम एपिसोड शूट कर रहा है। यहाँ पर दुर्वा, अनवी और चिन्मय सारे लोग जो हैं कहानी से साफ हो जाएंगे, भोसले परिवार पूरा साफ हो जाएगा। एंड यहाँ पर लीप की कहानी हमें देखने को मिल सकती है। एंड न्यू अपडेट्स की माने, शॉकिंग अपडेट्स की माने तो यहाँ पर सभी का सपना सपना ही रहने वाला है और सभी आईएएस ऑफिसर भी ना बनकर ईशान का सपना, भोसले परिवार का सपना पूरा करने वाली है, एक टीचर बनकर भोसले इंस्टीट्यूशन को फिर से खड़ा करने के लिए, क्योंकि यहां पर इस धमाके के अंदर भोसले इंस्टीट्यूशन भी तबाह हो जाएगा एंड सभी की जिंदगी का बड़ा मकसद बनने वाला है फिर भोसले इंस्टीट्यूशन को खड़ा करना और उसी मौकाम तक पहुंचाना जहां पर भोसले इंस्टीट्यूशन पहले था। और इसके लिए सभी एक टीचर के रूप में जो है आपको आने वाले लीप के बाद देखने को मिल सकती है। अब यहां पर यह कहें कि ईशा मैम वाली कहानी कहीं ना कहीं हमें नजर आ रही है तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि ईशा मैम प्रोफेसर थी इस कॉलेज के अंदर और शांतनु जो है अपने बच्चे के साथ अलग रह रहा था। और वहीं पे Hitesh Bharadwaj के बारे में कहा जा रहा है कि वो एक सिंगल फादर का किरदार निभाएंगे। अब यहाँ पर सिंगल फादर ही एक तरफ से कहानी में स्टार्टिंग में शांतनु था जो ईशान के पास था, हालांकि उसकी भी कहना ईशान मानता नहीं था, लेकिन थोड़ा तो उसको एडिट करेंगे ही करेंगे। तो यहाँ पर भी कहानी जो है कहीं ना कहीं सेम सी ही लग रही है कि मतलब वो अलग है ये अलग है। एंड डेफिनेटली यहाँ पर सभी के माइंड से ईशान की यादें तो जाने वाली है नहीं। तो किस तरीके से फर्ज के नाम पर, एक बच्चों की बॉन्डिंग के नाम पर सभी किस तरीके से जो है अपनी नई कहानी को आगे बढ़ाती है, ये सबसे बड़ा मुद्दा होगा। लेकिन यहां पर मैं आपको एक चीज नई बताना चाहूंगा जो मेरी तरफ से मैं आपको एडिट करके बताना चाहूंगा। शायद आप इस वीडियो को आज से कुछ छह सात आठ महीने बाद देखेंगे तो आप रिलेट कर पाए, वरना वैसे तो देखो लोग भूल ही जाते हैं। मैं भी डेली वीडियो बनाता हूं तो वीडियो खो जाता है, लिंक शेयर सेव कर लीजिएगा आप लोग। तो यहां पर मैं कहना चाहता हूं कि सीरियल जो है यहां पर एक पड़ाव आगे जा रहा है, लेकिन जल्द ये पड़ाव जो है और भी लंबा गैप लेते हुए नजर आएगा। और जहां तक मेरा अंदाजा है सवी और Hitesh Bharadwaj का जो भी किरदार होगा ये भी कहानी को एक पॉइंट तक आगे बढ़ाएंगे एंड उसके बाद आपको जनरेशन लीप देखने को मिलेगा जहां पर उनके बच्चे जो है वो कहानी को आगे बढ़ाते हुए आपके सामने नजर आएंगे। एंड फिर से सीरियल के मेकर्स कहानी को ट्रैक पर लाने की कोशिश करेंगे, because मुझे नहीं लगता है कि सभी की स्टोरी लाइन के साथ वो टीआरपी बटोर पाएंगे। अब आप लोगों की क्या राय है इस बारे में मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो। एंड यस प्लीज आप लोग कुछ जो कैरेक्टर बचे कुछ है ना, उनके नाम मत डालो यार। मैं कमेंट पढ़ पढ़ कर हंस रहा था कल, लोग बोल रहे थे कि मामा जी को क्यों छोड़ दिया, उसको भी लेकर आ जाओ, वो भी बच गया। छोटे मोटे विलेन बीच में और थे, उनको भी ले आओ, वो कैसे बच गए, उनको भी ला दो। तो यार भाई प्लीज़ यहाँ पर जो हमारा कमेंट सेक्शन है उसको ऐसे ही रंगीन आप लोग बनाए रखिएगा। एंड मैं जो बोल रहा था ना, कमेंट मत करना, भर भर कर कमेंट करो, क्योंकि मुझे वीडियो बनाने से ज़्यादा आपको लोगों के कमेंट पढ़ने में मजा आता है। तो कोई भी सवाल है शेयर कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर भी, वहां पर भी मैं रील्स बना रहा हूं आपके लिए। एंड दो तीन रील मैंने सीरियल से रिलेटेड भी डाली है, तो I hope आपको पसंद आएगी, तो देख लीजिएगा आप। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, यूजर नेम नजर आ रहा है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं मिलूंगा आप सभी लोगों से अगले वीडियो में, जब तक के लिए thank you दोस्तों।